मुझे ये नया जीवन सिर्फ कुछ चरसिंग का सरवनाश करने के लिए मिला है और उस रास्ते पे सिर्फ तुम दोनों मेरी मदद कर सकते हो तुम ही वो दो हो जो एक औरत की कमजोर बाहों को मर्द की ताकत वर बाजियों का सहारा दे सकते हो इसता है आ यहीं कुद्रत है नहीं मा का व्रतान का बोलो तर गो करोगेना मेरी मदद वढल हो जोट जोट बोल रहे हैं तुम कोई जूट भी यह शोट भी रहे ही एक और मंगड़गानी सनाती है यह तो एक नागिन है नागिन चो दिलों को डस्ती है, रोस राले जाती है, जहर बहला जाती है और फिर नए शिकार के तलाश में निकलती है, इसकी हरदा फरेवे, हर बात जूटए इसकी, शंकर, तु सच के तता मेरे यार, औरत बेवफा होत किशन मुझसे खेल रही थी मेरे दिल से सिर्फ खेल रही थी तू किशन मेरे यार तू हमेशा चाहता था ना कि मैंसे दूर रहू हूँ बुझे दूर ले चल मेरे यार मुझे से बहुत दूर ले चल चल यार नहीं किशन नहीं ये इस बार जूट नहीं कह रहे है क्या ये तो कह रहा है शंकर मैं कह रहा हूं ये पहली बार सच कह रही है किशन आज इसकी जुबा नहीं इसका दिल बोल रहा है बहुत अत्याचार ह हुआ है ना तेरे साथ बहुत जुल्म हुआ है ना लेकिन एक बात कहूं यह संसार भगवान ने रचा है अगर वो एक रास्ता बंद कर देता है तो नजाने कितने रास्ते खोल देता है अगर कुछ पल के लिए अंधेरा कर देता है तो उम्मीद की रोशन किर्णों से एक आरी मंसिल तक हम पहुंचाएंगे रूपा यह तुट कह रहा है क्या कह रहा है तुछ तुब इसकी बातों में आ गया है यह डोंगी जूड बोलती है यह नहीं कि शन यह सच कह रही है और हमारा कर्म यही बनता है कि हम इसकी मदद करें हमें इसके साथ जाना आओगा किशन यह क्या पकवास कर रहा है तुब मैं इसकी कोई मदद नहीं करूगा कई नहीं जाओगा मैं इसके साथ अगर तू नहीं जाएगा तो मैं जाओगा वह रहत एक ने पहजान लिया तो दूसरे को भास लिया किशन क्या बक्राय तू जो औरत की इफाज़त करता है वो सिर्फ पती आशिक नहीं होता मर्द का एक और रूप भी होता है जिसे भाई कहते हैं आज से मैं तुम्हारा भाई हो रुपा तुम्हारी इफाज़त मैं करूंगा